Subscribe करें Radhika tutorials को सिलाई से जुड़ी हर एक चीज सीखने के लिए और बेल बटन दबाएं ताकि मेरी हर एक वीडियो आप तक पहुंच सके। आज मैं आपको नेट की jacket बनाना सिखा रही हूँ। इस jacket को आप किसी भी ड्रेस पर पहन सकते हैं, जैसे गाउन अगर आपकी स्लीवलेस है तो आप उसके साथ पहन सकते हैं, कुर्ती आपकी स्लीवलेस है तो आप उसके साथ भी पहन सकते हैं और आप टॉप पर भी इसको पहन सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो jacket बनाने के लिए मैंने 1.5 मीटर का कपड़ा लिया है। अब इसको फैला लेते हैं। तो कपड़े को आपको सीधा फैलाना है, फिर उसको डबल करके उल्टा करना है। इस तरह डबल करेंगे तो ये उल्टा हो गया है। उसके बाद जितनी आपको jacket की लंबाई चाहिए उसमें 1.5 इंच मिलाकर लंबाई से काट लेना है। तो जैसे इसको बनाना है 27 इंच की, तो इसमें 1.5 इंच एक्स्ट्रा मिलाएंगे और एक सीधा कपड़ा काट के निकाल लेंगे। और जैसे आप इस कपड़े में देख सकते हैं कि नीचे की साइड बॉर्डर दिया हुआ है, तो हमने नीचे की साइड मार्जिन को नहीं बढ़ाया है। अगर आपके में बॉर्डर नहीं है और सिंपल कपड़ा है तो उसमें आप 1 इंच का मार्जिन और बढ़ा लीजिए। तो आप 2.5 इंच का मार्जिन बढ़ाकर काटिए और सीधे कपड़े को काट के निकाल लेंगे। अब इसका ये बीच का जॉइंट खोल देंगे। अब इसका एक पार्ट उठाना है और आगे के पार्ट की कटिंग करेंगे। अब इसको डबल में रखना है और जॉइंट वाली साइड अपने साइड करना है। इस तरह इसको मिलाकर रख दिया है। उसके बाद अब इसकी कटिंग करने के लिए आप अपने किसी भी सूट से नाप ले लीजिए, उसी में फिर लूजिंग मिलाकर कटिंग करेंगे। इस तरह कपड़े को डबल में रखने के बाद अब आपको एक बार लंबाई का निशान और लगाना है। तो जैसे इसको बनाना है 27 इंच का तैयार करना है, तो उसमें आपको क्या करना है कि आधा इंच ऊपर की साइड मार्जिन लेना है। तो 27 का निशान लगाएंगे हम 27.5 इंच पर।
तो 27.5 इंच पर निशान लगा दिया है। अब निशान लगाना है आर्म होल की लंबाई का। तो ऊपर से लगेगा इस 7 इंच पर और इसको सीधा कर दिया। अब लेना है आपको सीना का चौथाई भाग। तो जैसे आपने कुर्ती का नाप लिया है और आया है 34 इंच, तो उसमें आप 2 इंच की लूजिंग मिला दीजिए तो हो जाएगा 36 इंच। 36 इंच का आपको चौथाई भाग रखना है। तो इसका निशान लगा दिया हमने 9 इंच पर। तो कुर्ती में वैसे ही लूजिंग होती है, उसमें आप फिर 2 इंच की लूजिंग और मिला देंगे तो ये ऊपर से पहनने के लिए लूज में बन जाएगी। अब आपको निशान लगाना है कमर का। इस निशान से 6 इंच पर एक निशान लगा दिया। अब यहाँ पे निशान लगा देते हैं कमर का चौथाई भाग। कमर जैसे 28 इंच है तो उसमें 2 इंच की लूजिंग मिलाकर हो जाएगी 30 इंच की। तो 30 का चौथाई भाग रखेंगे 7.5 इंच। अब यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे जो इधर आ रहा है ना, पहले आप उसका निशान लगा लीजिए। 9 इंच का इधर लगा दिया और यहाँ पे 3.5 इंच एक्स्ट्रा बढ़ा दिया। यहाँ पर 3.5 इंच एक्स्ट्रा बढ़ा दिया। आप चाहो तो घेरा के लिए 4 इंच भी कर सकते हो, 4.5 इंच भी कर सकते हो। अब यहाँ पर निशान लगाना है शोल्डर का। तो शोल्डर है जैसे 15 इंच, तो इसमें फुल शोल्डर आपका यूज होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें आपका जो भी इस कंधे से उस कंधे तक का शोल्डर आता है उसी को आपको रखना है। तो ये निशान लगा दिया हमने 7.5 इंच पर और ये हो गया आधा इंच का मार्जिन। अब इस निशान से सीधा करना है। इस निशान को सीधा करने के बाद अब आपको आर्म होल को 1 इंच पीछे लेना है और इस निशान को इससे मिलाना है। इस तरह मिला दिया। उसके बाद अब आपको लंबाई में इंची टेप को रखना है और इधर से ही गहराई देना है। 1 इंच के हिसाब से गहराई दे दी। अब इस निशान को इससे मिलाना है। इस तरह सीना के निशान को कमर से मिलाया। अब कमर के निशान को इस निशान से मिलाना है, कमर के निशान को इस निशान से। तो इस तरह गुलाई लेते हुए आप इस निशान से मिला दीजिए। तो इस तरह निशान लगाने के बाद अब आपको यहाँ पर मार्जिन लेना है। तो आप 1 इंच का मार्जिन ले लीजिए, आप चाहो तो 1.5 इंच का भी मार्जिन रख सकते हो।
मार्जिन के बाद अब आपको निशान लगाना है गले का। तो गले का निशान लगाएंगे इसका 3.5 इंच का और लंबाई में रहेगा इसका शेप भी का। तो भी का शेप लगा देंगे इसका 11 पे। तो भी का निशान लगा देंगे 11 इंच पर। अब इस निशान को इस तरह मिलाना है और बस इसको खोल देना है। अब आपको क्या करना है कि नीचे की साइड 1 इंच का इसको झुकाव करना है। 1 इंच इस तरह करेंगे और निशान लगा देंगे। इस निशान को इस तरह मिलाना है। तो इस तरह आपको निशान लगाना है। इसमें मैं आपको एक बात और बता देती हूँ कि इसमें नीचे की साइड जैसे मैंने आपको बताया है कि बॉर्डर है, तो आपको यहाँ पर अगर बॉर्डर नहीं है तो 1 या 1.5 इंच का इधर मार्जिन लेना है जो पलटने के लिए आएगा। ठीक है, तो इस तरह आपको बढ़ाना है। और यहाँ पर देखिए अगर ऐसा बॉर्डर नहीं है तो आपको क्या करना है कि इस तरह हल्की सी गुलाई दे देना है। ठीक है, लेकिन मैं इसमें गुलाई नहीं दूंगी क्योंकि इसमें डिजाइन है। इस तरह आगे के पार्ट की कटिंग हो गई है। अब हमें पीछे का पार्ट निकालना है। तो अब आपको क्या करना है कि दूसरे पार्ट को उठाना है, उसको भी डबल में आपको रख देना है। उसके बाद उसके ऊपर आपको कटा हुआ पार्ट को रखना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि इसमें इतना चेंज करना है, 1 इंच का निशान लंबाई में लगाना है और इस तरह इसको मिला देना है। ठीक है, यहाँ पे 1 इंच पीछे के पार्ट को बढ़ाना है और 1 इंच के हिसाब से यहाँ पर गुलाई देना है गले में। उसके बाद 1 इंच आपका इस तरह तिरछा हो जाएगा। इधर नीचे की साइड आते हुए आर्म होल को आधा इंच बढ़ा देना है और इस तरह मिला देना है। अब आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, बस सेम जो निशान लगा हुआ है उसी के बराबर से आपको कटिंग करना है। इसी निशान के ऊपर अब आप कटिंग कर दीजिए। तो इस तरह आपको पीछे के पार्ट की कटिंग करना है। तो ये हो गया हमारे आगे का पार्ट और ये हो गया पीछे का पार्ट। अब हमें आस्तीन निकालना है। तो पीछे के और आगे के पार्ट को दोनों को मिलाना है और संभाल के रख देना है। अब हमें आस्तीन की कटिंग करना है। बचे हुए कपड़े को डबल में रखना है। अब इसी में आपको आस्तीन निकालना है। जो भी कपड़ा बचता है उसी में से आपको आस्तीन निकालना है। तो अब आपको ध्यान देना है कि अगर आपको लंबी आस्तीन बनाना है और आपके में बॉर्डर नहीं है तो आप इस तरह कपड़े को रखिए। ठीक है, इस तरह आप लंबाई में कपड़े को रखेंगे तो जितना आप लॉन्ग आस्तीन बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं, क्योंकि इस साइड से कपड़े की लंबाई बहुत ज्यादा है और इस साइड से कपड़े की लंबाई कम है। लेकिन इसमें जो बॉर्डर दिया है इसलिए हम आस्तीन इस साइड से निकालेंगे।
तो इसकी जितनी भी लंबाई आती है उतना ही इसकी आस्तीन रखेंगे। कपड़े को 4 लेयर में रख दिया है, पहले डबल में किया और फिर उसको पलट दिया, तो अब ये 4 लेयर में हो गया है। तो 4 लेयर में रखने के बाद हमेशा आपको ध्यान देना है कि जुड़ी वाली साइड है जो वो अपने साइड रहे, जिससे उसका जॉइंट ना खुले। उसके बाद देखेंगे कि आस्तीन की लंबाई कितना आता है। जैसे इसकी लंबाई आ रही है 17 इंच, तो ये तैयार हो जाएगी 16.5 में। उसके बाद अब आपको निशान लगाना है 2.5 इंच नीचे की साइड। एक निशान लगा दिया 2.5 इंच नीचे। अब नीचे की साइड लगाना है मोहरी का निशान, जो भी आपकी आती है उसका हाफ आपको रखना है। तो जैसे इसकी मोहरी की साइज है 10 इंच, तो उसका हाफ रख दिया यहाँ पर 5 इंच और ये हो जाएगा इसका मार्जिन। अब आपको मैं सरल तरीका बताती हूँ काटने का कि आपको क्या करना है। आगे के पार्ट को उठाना है और इस तरह मिलाना है, जिससे आपकी आस्तीन कभी भी छोटी नहीं होगी और आसानी से आप कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह शुरू से ही आप इसको मिलाइए और इस तरह निशान लगा लीजिए। तो जहां तक ये आता है उधर ही आपको निशान लगाना है। इस तरह मिलाकर देख लीजिए और इस निशान से मिला दीजिए। इसी में आपका मार्जिन रहेगा। जैसे मार्जिन इसका इसमें है तो ये मार्जिन तक इसका निशान लग गया है। इस तरह मिलाना है और कटिंग करना है। तो इस तरह आस्तीन की कटिंग हो गई है। अब आपको क्या करना है कि दो आस्तीनों को पकड़ना है इस तरह और इसको खोल देना है और एक साइड से इसमें गहराई देना है। तो इस तरह आप गहराई दे दीजिए। इस तरह आपकी आस्तीन की कटिंग आसानी से हो जाएगी। अब हमें कुछ पट्टी निकालना है गले की कॉलर के लिए। अब आपको कॉलर बनाने के लिए कुछ पट्टियां निकालना है। तो आपको क्या करना है, इस तरह कपड़े को देखना है कि 1 इंच की चौड़ी रहेगी इसकी कॉलर और आधा इंच रहेगा इसका मार्जिन। तो मतलब हमें 3 इंच की चौड़ाई कपड़े में चाहिए। तो कपड़े को आप सीधा रख लीजिए, जिससे कटिंग आसानी से कर लेंगे। तो इस तरह 3-3 इंच के आपको 2-3 निशान लगाना है। इस तरह आपको 3-3 इंच चौड़ी 2-3 पट्टियां निकालना है।
तो पट्टियों को काटने के बाद अब आप एक बार चेक कर लीजिए कि पट्टियां आपकी बराबर हैं या छोटी बड़ी हैं। ठीक है, अगर कम पड़ती हैं तो आप एक आध पट्टी को और काट लीजिए। तो इस तरह आपको मिलाना है। हमने दो पट्टियों को पकड़ा है डबल और इस तरह मिलाते हुए चेक करते आना है। तो इस तरह आप चेक कर लीजिए, थोड़ा सा बड़ा ही रखिए क्योंकि अभी इसमें जॉइंट लगना है। तो इस तरह आपको पट्टी निकालना है। तो इस तरह पट्टियों को चेक किया जाता है। अब मैं आपको एक बात और बताना चाहती हूँ, अगर आप सिलाई को शुरू से और अच्छे से सीखना चाहते हैं तो आप Radhika tutorials का ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, जिस पर मैंने बेसिक कोर्स बनाया है, जिससे आपका बेसिक कोर्स क्लियर हो जाएगा और ये 30 दिन तक बिल्कुल फ्री है। इस तरह इसकी कटिंग पूरी हुई है। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट करके जरूर पूछिए और वीडियो पसंद आए तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। फिर सिलना शुरू करते हैं। सिलने के लिए आपको आगे और पीछे के दोनों पार्ट को उठाकर रखना है और यहाँ पे निशान लगा लेना है। इस तरह खोलना है और निशान लगा लेना है कि ये हमारा सीधा कपड़ा है, जिससे आपको याद रहेगा कि ये आपका सीधा है। अब इसको सीधा रखना है, इसको फैला के सीधा रख लिया और इसको उल्टा रखना है। इस तरह पलट कर रख देना है। अब आपको ऊपर की साइड आधा इंच के हिसाब से सिलाई चलाना है, दोनों साइड के जॉइंट लगा देना है। ठीक है, तो यहाँ पर सिलाई आपको आधा आधा इंच की चलाना है। तो इस तरह आपको दोनों साइड सिलाई डाल देना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है कि इसको सीधा करना है। इस तरह सीधा रखिए, तो इस तरह आप इसको सीधा कर लीजिए और इस तरह घुमाकर लाइए। तो आगे के पार्ट अब सामने आ गए हैं और इस सिलाई को पीछे की साइड करना है। अब आपको आस्तीन उठाना है और इसमें जॉइंट करना है। तो ये दोनों आस्तीनें हैं, इसको खोलेंगे और यहाँ पर सीधे का निशान लगा देंगे कि ये कपड़ा हमारा सीधा है और एक आस्तीन को निकाल लेंगे। तो आस्तीन में आपको ध्यान देना है कि जो गहराई वाली साइड है वो आगे के पार्ट में जॉइंट होगी। तो इस तरह मिलाकर रख लीजिए और यहाँ पर पिन लगा लीजिए। मैं आपको पिन लगाकर दिखा देती हूँ। इस तरह बराबर से मिलाते जाइए और पिन लगा लीजिए, जिससे आपको सिलाई डालने में आसानी पड़ेगी।
तो इस तरह हमने आस्तीन में पूरे पिन लगाकर इसको रोक दिया है। अब आपको क्या करना है कि आधा इंच के हिसाब से सिलाई चलाते जाना है और पिन को हटाते जाना है। तो इस तरह आपको इसमें सिलाई डालना है और पलट कर ये सीधी हो जाएगी। तो इस तरह आस्तीन बनकर कंप्लीट हो गई है। अब आपको इसी तरह सेम आइडिया से इस साइड आस्तीन लगाना है। तो जैसे आस्तीन हमने इस साइड लगाई है वैसे ही आपको इस साइड लगाना है। तो एक बार आप फिर देखिए अच्छे से कि आगे वाले पार्ट में आपको गहराई वाली साइड को मिलाना है, ठीक है। इस तरह मिलाते जाइए और बस इस पे सिलाई डालते जाइए। आइडिया बिल्कुल सेम रहेगा। तो दोनों आस्तीनें इसकी जॉइंट हो गई हैं। अब आपको इसको पलटना है और इसकी फिटिंग की सिलाई डालना है। तो इसको उल्टा कर देते हैं। अब इसको पलटकर उल्टा कर दिया है। अब आपको क्या करना है कि एक बार मोहरी को चेक करना है। जितना हमने मार्जिन लिया था उसी के ऊपर आपको सिलाई चलाते जाना है। अब आपको इसी निशान के ऊपर सिलाई चलाना है। तो दोनों साइड आप फिटिंग की सिलाई डाल दीजिए। तो दोनों साइड इसकी फिटिंग की सिलाई डाल दी है। तो देखा नेट की jacket बनाना कितना आसान है और ये कितनी जल्दी बन जाती है। अब इसमें आपको बस कॉलर लगाना है और ये बनकर कंप्लीट हो जाएगी। अब आपको ये पट्टियां उठाना है और सब पट्टियों को ज्वाइंट करना है। तो इसको पहले एक साइड रख देते हैं। तो एक पट्टी को सीधा रखना है और दूसरी को इसके ऊपर उल्टा रखना है, ठीक है। पहली को सीधा और दूसरे को उल्टा, इस तरह रखेंगे और आधा इंच के हिसाब से सिलाई चला देंगे। तो इसी तरह आपको तीनों पट्टियों में जॉइंट लगाना है। अब इस जॉइंट को इस तरह आपको रखना है दोनों भाग में। तो दोनों भाग में कपड़े को बांटना है और इस पट्टी को पलट देना है।
जिससे एक कपड़ा है जो दोनों साइड बराबर से रहेगा। और यहाँ पर पिन लगा लेना है। तो इसी तरह आपको पट्टी में बीच बीच में पिन लगाते जाना है। तो जैसे आप दूसरे जॉइंट के पास पहुंचेंगे तो आपको सेम करना है, दोनों भाग में कपड़े को बांटना है और इसको पलट देना है और यहाँ पर पिन लगाना है। तो इस तरह आपको पट्टी को तैयार करना है। इस तरह पट्टी को तैयार करने के बाद अब आपको क्या करना है कि एक साइड कपड़े को इस तरह फोल्ड करना है, ठीक है। आधा इंच कपड़े को अंदर की साइड फोल्ड करना है और इसको दबा देना है और एक साइड से लगाना शुरू करेंगे। तो एक बार आप फिर समझ लीजिए, मैंने पट्टी को नीचे की साइड इसलिए मोड़ा है क्योंकि इसको नीचे की साइड मोड़ना नहीं है। अगर आप मोड़ रहे हैं तो आपको इस तरह नहीं मोड़ना है, ठीक है। इस कपड़े को अंदर की साइड नहीं मोड़ना है, बस इस तरह आपको रखना है, ठीक है। इस तरह रखिए और मिलाते जाइए और किसी कपड़े को खींचना नहीं है, बिल्कुल किसी कपड़े को नहीं खींचेंगे और आधा इंच के हिसाब से सिलाई चलाते जाएंगे। तो मैं इस कपड़े को इसलिए मोड़ रही हूँ क्योंकि नीचे की साइड बॉर्डर है। तो बस आपको बराबर मिलाकर रखना है और आधा इंच के हिसाब से सिलाई चलाते जाना है। आपको किसी कपड़े को खींचना नहीं है, इसका आपको ध्यान रखना है। तो जिस शेप में इसकी कटिंग है उसी शेप में आपको बस घुमाते जाना है, ठीक है। इस तरह आपको सीधी सिलाई आधा इंच के हिसाब से डालते जाना है। तो इस तरह आपको सिलाई डालने के बाद क्या करना है कि इस कपड़े को पकड़ना है और इसके ऊपर दबा देना है। ये जो सिलाई वाला कपड़ा है उसी के ऊपर आपको रख देना है। इस तरह झुकाकर रखेंगे और इसके ऊपर से एक सिलाई चला देंगे। तो किनारे से आपको एक सिलाई चलाना है, ठीक है, जिससे ये कपड़ा है जो वो पीछे की साइड आपका बार बार ना जाए, इसलिए इस कपड़े को कॉलर की साइड ही रोक देना है।
तो किनारे से सिलाई डालना शुरू करेंगे और पूरे में घुमाकर लास्ट कर देंगे। तो इसमें एक पूरे में सिलाई डाल दी है। तो अब ये बनकर पूरी कंप्लीट हो गई है। अब आप बनाइए, ट्राई कीजिए और कोई भी डाउट है तो कमेंट करके जरूर बताइए। अब jacket बनकर पूरी कंप्लीट हो गई है। अब आप बनाइए, ट्राई कीजिए और कोई भी डाउट है तो कमेंट करके जरूर बताइए और बताइए कि आपको jacket पसंद आई या नहीं। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, धन्यवाद। अब आप चाहें तो इसमें बटन भी लगा सकते हैं। तो आपको क्या करना है कि इधर बटन लगा देना है दो और इसमें काज भर देना है। और अगर आप चाहें तो इसको बिना बटन के भी रख सकते हैं, क्योंकि इसको आपको ड्रेस के ऊपर पहनना है तो आप इसको बिना बटन के भी रख सकते हैं।